अपोजिशन, चाहे वो गवर्नमेंट की हम बात कर लें, बोलना ज़रूरी है, बातों को दिखाना ज़रूरी है कि लोकतंत्र है तो लोकतंत्र में आपको बोलने की पूरी आज़ादी है, स्टेप लेने की पूरी आज़ादी है। बहुत सारी स्कीम्स ऐसी हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिस पर बहुत तरीके के आरोप लगते रहे हैं। मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, अभिषेक बनर्जी, संजय राउत, फारूक अब्दुल्ला, तेजस्वी यादव ये बीजेपी ज्वाइन कर लेना तो ईडी और सीबीआई जितने भी केसेस इनके खिलाफ चला रही है वो सारे बंद हो जाएंगे। आप सोशल मीडिया INFLUENCER DRUV RATHEE को तो बेहतर तरीके से जानते होंगे। उनके वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से जो वायरल हो जाते हैं। आज आप सोच रहे होंगे कि मुद्दा देश का में हम DRUV RATHEE का जिक्र आखिर क्यों कर रहे हैं। दरअसल वो इसलिए क्योंकि TWITTER YANI X से लेकर YOUTUBE तक हर जगह DRUV RATHEE छाए हुए हैं। कल से ही ये नौजवान INFLUENCER X पर अपना कब्जा जमाए हुए हैं और सबसे टॉप पर ट्रेंड भी कर रहा है। मैं जानती हूं जो लोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल सिर्फ रील्स देखने के लिए नहीं बल्कि इंपॉर्टेंट वीडियोस और अलग जानकारी जानने के लिए करते हैं, उन्हें पता होगा कि आज मैं क्यों DRUV RATHEE की बात कर रही हूं। सही समझा आपने, मैं उसी वीडियो का जिक्र कर रही हूं जिसको लेकर सोशल मीडिया पर एक तरह की कंट्रोवर्सी बनी हुई है। ये कंट्रोवर्सी सेल्फ मेड है, ये कंट्रोवर्सी पेड है, इस कंट्रोवर्सी के पीछे क्या वजह है इस पर अभी मैं कुछ भी नहीं कहूंगी, ये आपको तय करना है। बहुत सारे लोग DRUV RATHEE को सपोर्ट कर रहे हैं तो कई ऐसे भी हैं जो हेट कर रहे हैं। रिहाना, आपको याद होगा ये नाम, 2021 की बात है जब किसान आंदोलन चल रहा था तब ये नाम सामने आया था और ये चीज निकलकर सामने आई थी कि उन्हें फंडिंग की गई है कि किसानों के समर्थन में वो पोस्ट करें। कुछ इसी तरह आज DRUV RATHEE को भी देखा जा रहा है। सोशल मीडिया पर इस तरह का लगातार फॉर्मेट एक देखा जा रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो DRUV RATHEE को बहुत पसंद कर रहे हैं, उनका इस वीडियो को लेकर। बहुत सारे ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि DRUV RATHEE भी उन्हीं की तरह काम कर रहे हैं जो लोग पैसा लेकर अपने ही देश में अपनी ही सरकार की आलोचना करते हैं। खैर, ये आपको तय करना है कि क्या सही है क्या गलत है। मेरा काम है सिर्फ जो फैक्ट है उसको सामने रखना। तो चलिए अब आपको बता दूं कि आज मुद्दा देश का में मैं क्यों इस सोशल मीडिया INFLUENCER का जिक्र कर रही हूं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण। ये बात देश की है, देश के लोगों की है और देश की राजनीति की है, या ये कहें कि देश में कम हो रहे लोकतंत्र की, या लोकतंत्र की हत्या की, या बोलने की ना आजादी की, या तानाशाही की, या हिटलर के जैसी। कुछ ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल आजकल देश में बहुत ज्यादा हो रहा है।
बहुत बड़ा तबका है, इसमें कई बड़े नेता भी शामिल हैं जो ये कह रहे हैं कि देश में लोकतंत्र जैसा तो अब कुछ बचा ही नहीं है। इसी मुद्दे पर सोशल मीडिया INFLUENCER ने एक 24 मिनट का, इससे भी ज़्यादा का है, आखिर इस वीडियो का मैं जिक्र कर रही हूँ, इससे बड़ा है थोड़ा सा, लेकिन जो आ, मुझे लगा कि 24 मिनट ऐसे हैं जो बिल्कुल एकदम बने रहे हैं। कुछ कुछ जगहों पर उन्होंने कुछ बाइट्स का, कुछ विजुअल्स का भी इस्तेमाल किया है। तो 24 मिनट ऐसे हैं जो DRUV RATHEE लगातार बोलते चले गए हैं। तो 24 मिनट का वीडियो बना दिया जिसमें बारीकी से देश में चल रही हर बात पर उन्होंने रोशनी डाली है। कह सकते हैं कि बिना किसी कोटिंग के, शुगर कोट करके या बिना किसी ओवरलैप के सारी बातें रख दी गई हैं। बस तभी इस वीडियो ने लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि क्या वाकई इतना बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत, इसमें लोकतंत्र खत्म हो गया है। आगे सारी बातें एक एक करके रखें। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आखिर लोकतंत्र होता क्या है। Democracy is a system of government in which state power is vested in the people or the general population of a state. According to the United Nations, democracy provides an environment that respects human rights and fundamental freedoms, and in which the freely expressed will of people is exercised. Hindi में कहें तो अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी दो ग्रीक शब्दों डेमोस और क्रेटोस से मिलकर बना है। डेमोस का मतलब होता है लोग या लोक और क्रेटोस का मतलब होता है शासन या शासन तंत्र। इस तरह डेमोक्रेसी का सही मतलब जनता का शासन होता है, जिसे हिंदी में लोकतंत्र कहते हैं। वास्तव में लोकतंत्र का मतलब होता है ना कोई राजा ना कोई गुलाम, इसमें सब एक समान है। हर व्यक्ति को अपनी बात रखने का अधिकार है, इसलिए इसे आधुनिक और प्रगतिशील शासन प्रणाली भी कहें तो गलत नहीं होगा। ये वो शासन प्रणाली होती है जहां जनता शक्तिशाली होती है और शासक उनके चुने हुए प्रतिनिधि मात्र होते हैं। सभा की स्वतंत्रता, संघ संपत्ति के अधिकार, बोलने की स्वतंत्रता, बोलने की आजादी, समावेशिता और समानता, नागरिकता, शासितों की सहमति, मतदान के अधिकार यानी कि वोट करने का अधिकार, जीवन और स्वतंत्रता के अधिकार, अन्यायपूर्ण सरकारी वंचन से स्वतंत्रता, अल्पसंख्यक समाज के निचले तबके को अधिकार लोकतंत्र के मूलभूत सिद्धांतों में से एक है। आधुनिक समय की मैं बात करूं तो लोकतंत्र वो है जहां लोग मतदान के द्वारा आपके शासक का चुनाव करते हैं और उम्मीद रखते हैं कि अपने कार्यकाल के दौरान ये शासक सर्वश्रेष्ठ नीति योजना, कानून बनाकर राज्य को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। तो आपने जान लिया होगा कि लोकतंत्र आखिर क्या है। आपके सामने एक तस्वीर निकलकर सामने आई होगी कि लोकतंत्र का मतलब है कि आज़ादी से आप रह सकते हैं, बोल सकते हैं, खा सकते हैं, घूम सकते हैं, वोट कर सकते हैं, अपने प्रतिनिधि को चुन सकते हैं। बिल्कुल लोकतंत्र का यही मतलब होता है। तो अब आप सोचिए, क्या इस दौर में सही तरीके से लोकतंत्र को देखा समझा जा रहा है? कई सालों को कैलकुलेट कर लीजिए, आपके मन में बहुत सारे सवाल आएंगे और आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या वाकई लोकतंत्र है, डेमोक्रेसी है। बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उस वीडियो का जिक्र करते हैं जो लाखों लोगों ने देखा और सोशल मीडिया पर जंग छेड़ दी। DRUV RATHEE क्या बता रहे हैं इस वीडियो में, उसे बहुत आसान सी भाषा में मैं फटाफट से बता देती हूँ। ध्रुव शुरुआत करते हैं, क्या हमारे देश में डेमोक्रेसी खत्म हो चुकी है? DRUV RATHEE ऐसे पहले शख्स नहीं है जिन्होंने इस तरह का सवाल खड़ा किया हो। इससे पहले बहुत सारे बड़े पत्रकार, बड़े चेहरे, अ, कुछ ऐसे राइटर्स, कुछ ऐसे लोग हैं जो डेमोक्रेसी को लेकर बहुत बार अपनी आवाज़ उठा चुके हैं कि क्या डेमोक्रेसी भारत में है या लोकतंत्र महज एक डमी बन के रह गया है और कहने के लिए लोकतंत्र है लेकिन लोकतंत्र है नहीं। ये बहुत ही सीरियस सवाल है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहेंगे कि नहीं, बिल्कुल हम जिसे चाहें उसे वोट कर सकते हैं, जिस पॉलिटिकल पार्टी को चाहें उसे वोट करें, बिल्कुल ऐसा है। देखिए, ऐसा है कि जब आप वोट करने जाते हैं, जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं वो पावर में आता है, तो डेमोक्रेसी तो है हमारे देश में। लेकिन ये बस यहीं ख़त्म नहीं होता, सवाल और ज़्यादा गहरा है और इससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भगवान मानते हैं या अपने किसी भी पसंदीदा नेता को भगवान मानना शुरू कर देते हैं। DRUV RATHEE ने तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी एग्जाम्पल दिया है, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने पसंदीदा नेता को भगवान का स्वरूप मानते हैं, भगवान मानते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हमारा दिल दिमाग सिर्फ मोदी मोदी कहता है या हमारा दिल दिमाग सिर्फ अरविंद केजरीवाल कहता है। तो आपके लिए मुश्किल है सच्चाई को डाइजेस्ट करना, सच्चाई को देख पाना। लेकिन जो लोग वाकई देश के लिए सोचते हैं या जो लोग देश में रहकर ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि देश में कितने बदलाव आए हैं, क्या मानवाधिकार, क्या जो यहाँ पर लोकतंत्र में बोलने की आज़ादी होती है, क्या वाकई वो दिन प्रतिदिन और ज़्यादा क्लियर होती जा रही है या उसे दबाने की कोशिश हो रही है? क्योंकि इस पर बहुत सारी डिबेट्स होती हैं और सिर्फ चैनल्स में नहीं डिबेट्स होती हैं, इसमें सामाजिक तौर पर भी बहुत सारी चर्चाएं होती हैं। तो वो ज़रूर इस बात को जानना चाहेंगे जो आगे वीडियो में आपको पता चलेगी। बात सिर्फ एक इंसिडेंट की नहीं है, बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हैं जिस पर एक एक करके प्रकाश डालने की ज़रूरत है। एक के बाद एक पिछले कई महीनों से, कई सालों से ये होता जा रहा है। क्या ये इशारा है कि हमारा देश सिर्फ और सिर्फ वन नेशन वन पार्टी की तरफ आगे बढ़ रहा है? क्योंकि बहुत सारे ऐसे राजनीतिक पंडित हैं जो ये कहते हैं कि एक समय आएगा जब अपोजिशन बचेगा ही नहीं, यानी कि वन नेशन वन पार्टी। देखिए, ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि देखिए, मीडिया से अपोजिशन की आवाज़ को पूरी तरह से दबा देना, DRUV RATHEE ने भी इस तरह के मुद्दों को उठाया है, उन्हीं पर मैं हल्का सा प्रकाश डाल रही हूँ। विधायकों की खरीद फरोख्त, हॉर्स ट्रेडिंग जिसका जिक्र वो कर रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट से पावर छीन लेना, नए नए कानूनों को बनाकर इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज का वेपनाइजेशन करना, यानी कि जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उनको हथियार के तौर पर इस्तेमाल करना अपोजिशन पर, ईडी सीबीआई का प्रेशर बनाकर अपोजिशन के नेताओं को जेल भेज देना, जैसा कि हुआ भी है। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है अभी कहना जल्दबाजी होगी क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट बैठा है, लेकिन आरोप तो यही लगते रहे हैं कि अपोजिशन के नेताओं को जेल भेजा जा रहा है, चाहे वो हेमंत सोरेन हो, चाहे वो मनीष सिसोदिया हो, चाहे वो यहाँ पर सत्येंद्र जैन हो, चाहे वो संजय सिंह हो, और चाहे वो आने वाले समय में अरविंद केजरीवाल क्यों ना हो। देखिए, गवर्नर्स का इस्तेमाल करके राज्य सरकारों के कामों में दखल देना बहुत महत्वपूर्ण है, ऐसा हो रहा है। और दिल्ली सरकार लगातार ये आरोप लगाती रही है कि राज्यपाल का बार-बार इंटरफेरेंस हमें काम करने से रोक रहा है, बाधा डाल रहा है। जनता से प्रोटेस्ट का अधिकार छीन लेना, प्रोटेस्ट हर एक मुद्दे को लेकर प्रोटेस्ट होता है। अभी हाल ही में आज एक बड़ी खबर सामने आई है, एग्जाम्पल के तौर पर जो पेपर लीक हुआ था पुलिस का उत्तर प्रदेश में, जो 17-18 को पेपर हुआ था। हालांकि प्रोटेस्ट इतने एक सप्ताह हो गया मेरे ख्याल से, एक सप्ताह से प्रोटेस्ट ये लोग बच्चे कर रहे थे जो अभ्यर्थी हैं। प्रोटेस्ट करते करते आज बड़ा फैसला आया कि हाँ चलिए ठीक है, छः महीने में एक बार फिर से हम इस पर परीक्षा कराएंगे और ज़रूर जो आरोपी उन, उनको सज़ा देंगे। लेकिन ये प्रोटेस्ट यही नहीं है, आप जगह जगह जाइए, हर राज्य में किसी ना किसी टॉपिक को लेकर प्रोटेस्ट हो रहा होगा, लेकिन वहां से उन्हें हटा दिया जाता है, खदेड़ दिया जाता है, किसी लाठीचार्ज कर दिया जाता है। कल बिहार से खबर सामने आई थी, जो वहां पर रोजगार मांगने के लिए बच्चे पहुंचे हुए थे, जो बेरोजगार थे, उन पर लाठीचार्ज किया गया। इससे पहले भी उत्तर प्रदेश से भी ऐसी तस्वीर उत्तराखंड से सामने आ चुकी है, दिल्ली से सामने आ चुकी है। और अभी हाल ही में सबसे बड़ा किसान आंदोलन, जो तेरह तारीख से शुरू हुआ। फिलहाल तो तस्वीर अभी ठंडी ठंडी सी है, लेकिन हमने देखा था किस तरह से शंभू बॉर्डर पर टीयर गैस, रबर बुलेट्स उन पर दागे गए थे। तो अधिकार छीनना ही तो है प्रोटेस्ट का ये। अगर कोई ऐसा करता है तो टीयर गैस, रबर बुलेट्स से आपका स्वागत होगा, ऐसी तस्वीर नजर आती है। इलेक्टोरल बॉन्ड्स, आपने सुना होगा इसका जिक्र इस सप्ताह। इलेक्टोरल बॉन्ड्स का इस्तेमाल करके अपनी सारी फंडिंग्स छिपा दी गई। छिपाने के लिए इसका इस्तेमाल बखूबी हुआ। अपोजिशन के कैंडिडेट्स अगर इलेक्शन जीत जाएं तो सीधे तौर पर इलेक्शन फॉर करके, इलेक्शन फ्रॉड करके इलेक्शन जीत लेना बहुत महत्वपूर्ण है। ये ये इस पर बहुत फोकस मैं करूंगी क्योंकि अभी हाल ही में एक एग्जाम्पल चंडीगढ़ में देखा गया है। सिर्फ ऐसी ही बातें नहीं हो रही है, जो देश में हो रहा है उस पर हो सकता है कि आ, कुछ लोग आ, इस चीज़ को गलत बता रहे हों, कुछ लोग सही बता रहे हों, लेकिन ये आप आम जनता को तय करना है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एक शख्स का या फिर एक जो समाज के बारे में सोचता है उसका मकसद यही है कि जो तस्वीर वाकई हो रहा है देश में उसको एक आईने की तरह सामने रख दे ताकि सच्चाई निकल कर सामने आ जाए, क्योंकि आज के दौर में सच्चाई जो है ना वो सामने नहीं आ पा रही है। तो इलेक्शन जीत लेना, ये मेन पॉइंट्स हैं जिस पर फोकस किया गया है और ये ज़रूरी भी है। इससे पहले इतने डिटेल्स में शायद किसी ने समझा भी नहीं होगा। देखिए, हाँ, आवाज़ उठती रही है, अपोजिशन लगातार ऐसे ऐसे टॉपिक्स को उठाता रहा है, लेकिन इतने डिटेल में एक ही वीडियो में इतने धड़ाधड़ तरीके से सरकार को आईना दिखा देना वाकई सोचने पर मजबूर कर देता है। और इस वीडियो को आप देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ कुछ तो बात है इसमें, और इसी वजह से शायद ट्रेंडिंग में लगातार वो चल रहे हैं। डिक्टेटरशिप शब्द का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ उदाहरण के तौर पर नॉर्थ कोरिया को लेकर और रूस को लेकर भी किया गया, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यहाँ भी चुनाव होते हैं, लोग वोट देते हैं, लेकिन अगर आप किसी दूसरे कैंडिडेट को वोट दे देते हैं तो आप एंटी गवर्नमेंट कहे जाएंगे, आपसे नौकरी छीन ली जाएगी, मानवाधिकार छीन लिया जाएगा। क्योंकि आप रूस में अगर पुतिन के अलावा जो पुतिन के खिलाफ कैंडिडेट खड़ा है उनको अगर आप वोट देने की कोशिश करते हैं, या तो उन्हें किसी तरह से खारिज कर दिया जाएगा या वो गायब ही कर देते हैं या उन्हें मार दिया जाता है। इस तरह के एग्जाम्पल्स देखने चाहिए आपको। तो इससे आप ये तो समझ गए होंगे कि सिर्फ इलेक्शन होने से ही देश डेमोक्रेटिक बन गया जरूरी नहीं है।
इलेक्शन फ्री फेयर होने जरूरी हैं, स्वतंत्र और सही। कुछ हद तक चंडीगढ़ के मेयर इलेक्शन से समझा जा सकता है कि वहां क्या हुआ। शायद ये दुनिया ने देखा, मुझे मामला बताने की जरूरत तो बिल्कुल भी नहीं है। इस पर हमने वीडियो बनाए थे, आप हमारे चैनल News World India पर जाकर वो देख सकते हैं। तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर वहां सीसीटीवी ना होता तो क्या ये चेहरा सरकार का सामने आ पाता? तभी से ही एक नेगेटिव पॉइंट जो है वो सरकार को लेकर आगे बढ़ रहा है। अब कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या असली चेहरा सामने आ पाता। इससे पहले ऐसा इलेक्शन फ्रॉड शायद ही देश में पहली बार हुआ है। सीजीआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यहां तक कह दिया कि लोकतंत्र की हत्या है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। 2021 की खबर, असम में एक बीजेपी कैंडिडेट की गाड़ी में एक ईवीएम मशीन पाई गई। इसके बाद इलेक्शन कमीशन को रिपोल ऑर्डर करना पड़ा। इस जगह का भी फरवरी में ही तीन अनजान लोगों ने पुणे में सासव तहसील के ऑफिस से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की कंट्रोल यूनिट चुरा ली। क्या ये हमारी इलेक्शन यहाँ फ्री है, फेयर है, सही है, स्वतंत्र है? इलेक्शन कमीशन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो चुनाव है वो सही होगा, सही तरीके से होगा, स्वतंत्र तौर पर होगा, वो देश भर में कंडक्ट करवाया जाएगा। लेकिन इलेक्शन कमीशन को ही एक्सक्यूज किया गया, वो पार्शल है और बाइस्ड है। सबसे पहले बीजेपी के पॉलिटिशियन नरेंद्र मोदी ने आरोप लगाया था कि आपने मई 2014 की इलेक्शन से पहले नरेंद्र मोदी ने इलेक्शन कमीशन पर आरोप लगाया। हालांकि इसके बाद हुई इलेक्शंस को जीत गए थे वो, लेकिन पिछले 10 सालों में इलेक्शन कमीशन पर इतने आरोप लगाए गए हैं कि प्रशांत किशोर, आपने सुना होगा उनके कई सारे ऐसे वीडियोस हैं। प्रशांत किशोर ने तो खुद ही कह दिया कि इलेक्शन कमीशन बीजेपी की एक्सटेंशन है। उनका कहना है कि उन्होंने इतना पार्शल और बायस इलेक्शन कमीशन आज तक नहीं देखा। इस कमीशन ने हमारा हमेशा रूल्स को बेंड करने की कोशिश की है और फायदा बीजेपी को पहुंचाने की कोशिश की है। कुछ और रूल्स ऐसे भी होते हैं कि इंडियन आर्मी का जिक्र आप इस्तेमाल नहीं कर सकते पॉलिटिकल कैंपस में, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2019 में ऐसा किया था, किया था, सुना होगा आपने। उन्होंने कहा था कि मैं मेरे फर्स्ट टाइम वोटर से कहना चाहता हूं कि आपका पहला वोट पुलवामा में जो वीर शहीद हुए, वीर शहीदों के नाम होना चाहिए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी ऐसा किया था। इस पर जांच भी हुई थी, कंप्लेंट दर्ज कराई गई थी, क्योंकि 21 दिन बाद फिर इस पे इलेक्शन कमीशन ने एक्शन लिया था, क्लीन चिट दे दी थी, रूल्स क्लियर लिखे थे, उन्हें वॉयलेट किया जा रहा था, लेकिन फिर भी क्लीन चिट मिल गई। इकलौती क्लीन चिट नहीं है, प्रधानमंत्री को कम से कम चार अलग अलग केसेस में ऐसे क्लीन चिट्स मिल चुके हैं। अमित शाह ने राहुल गांधी की कंस्टिट्यूएंसी को पाकिस्तान से कंपेयर किया था, ये भी करना रूल्स के खिलाफ है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इसमें भी क्लीन चिट दे दी थी। कुल मिलाकर सात ऐसे केसेस हैं जिन्हें मोदी और शाह को क्लीन चिट मिली हुई है।
तो ये डेमोक्रेसी है। आप सोचिए, क्लीन चिट मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए, ये कौन तय करेगा? आखिर कौन तय करेगा? ये बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसी बहुत सारी बातें जो हैं वो की गई हैं कि डेमोक्रेसी है या डिक्टेटरशिप, ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। डेमोक्रेसी के अंदर separation of powers, independence of institutions एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आपने स्कूल में पढ़ा होगा। हमारे सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया था कि इलेक्शन कमीशन का इंडिपेंडेंस बनाए रखने के लिए जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और बाकी इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनकी अपॉइंटमेंट्स तीन मेंबर कमेटी के द्वारा कराई जाएगी, जिसमें एक प्राइम मिनिस्टर होंगे, दूसरे अपोजिशन के लीडर होंगे और तीसरे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया खुद होंगे। ऐसा करने से इंश्योर किया जा सकेगा जो इलेक्शन कमीशन अपॉइंटमेंट अपॉइंट किया गया होगा एक तरफ बायस नहीं होगा। लेकिन कुछ ही महीने पहले सरकार ने नया लॉ लेकर आ गई थी जिसमें सरकार ने कहा कि इस कमेटी से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटाओ, हम अपना ही एक मिनिस्टर और रखेंगे। इस कमेटी में दो तीन मेंबर की कमेटी में दो लोग सरकार के खुद के हो जाएंगे जो इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंटमेंट को भी कंट्रोल में लाकर कर देंगे। इस चीज़ को बाद में सुप्रीम कोर्ट ने चैलेंज किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ कोई एक्शन नहीं लिया, ये कहते हुए कि सेपरेशन ऑफ पावर्स है, अगर सरकार एक कानून बना रही है तो सुप्रीम कोर्ट उसे इस तरीके से स्ट्राइक डाउन नहीं करना चाहता। लिमिट लगा दी गई है इलेक्शन कमीशन पर। आप समझिए कितना खर्च होता है इलेक्शन पर, लिमिट है 95 लैक्स। बीजेपी ने 437 सीट्स पर चुनाव लड़ा था तो पार्टी को जो टोटल स्पेंडिंग है वो 415 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए था, लेकिन कितना पैसा खर्च हुआ? 264 करोड़। इलेक्शन कमिश्नर ने सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज ने तो ये भी एस्टिमेट किया है कि 77000 करोड़ खर्च किए गए थे, जो कि 45 पर ऑफ द टोटल एक्सपेंडिचर था। अब सोचिए, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स बेची गई हैं, इतना सारा पैसा जो है वो कहीं ना कहीं छिपाया जा रहा है, कितना खर्च हो रहा है इस पर कोई बात नहीं हो रही है। और सबसे बड़ी बात है कि विधायकों की खरीद फरोख्त, बीजेपी पर हमेशा से ही आरोप लगते रहे हैं कि बीजेपी क्या करती है कि एमएलएज को रिजॉर्ट में लेकर जाती है, उन एमएलएज का मुंह बंद कर देती है पैसे ठूस कर। क्या एलिगेशन सच्चे हैं ये आप सोचिए, आप जानिए, लेकिन इस तरह के आरोप लगते रहे हैं। अब रिजॉर्ट में जाकर एमएल, एमएलए वहां बैठकर गेम तो नहीं खेलेंगे, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन लेकिन नहीं होती। इन्वेस्टिगेशन के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ति होती है, लीपा पूर्ति होती है। सोचिए, इन एमएलसी जिनको जनता चुनती है वो बिक जाते हैं करोड़ों रुपए से।
माँ भारती का कितना अपमान ये लोग करते हैं शायद इन्हें समझ नहीं आता। आप कैसे सोच सकते हैं किस तरीके से आप इस पूरे मामले में भारत माता का दमन करते आ रहे हैं, ये आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि हॉर्स ट्रेडिंग से आप लगातार दागदार कर रहे हैं उस छवि को। इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ईडी का इस्तेमाल करना, ईडी की वेपनाइजेशन, पिछले साल 14 पॉलिटिकल पार्टीज ने सुप्रीम कोर्ट में कंप्लेन की थी कि कैसे सरकार सीबीआई और ईडी का इस्तेमाल कर रही है अपोजिशन लीडर्स के खिलाफ। उन्होंने बताया कि 3000 से ज़्यादा रेड्स की गई हैं। इन्होंने पॉलिटिकल लीडर्स पर 2014 से अगर कंपेयर करो तो 4 गुना का जंप देखने को मिला है। ईडी केसेस में जो पॉलिटिशियन के खिलाफ चल रहे हैं वो पंचानवे पर केसेस सिर्फ अपोजिशन पार्टीज के खिलाफ है। ईडी ने जवाब में कहा कि हमारा कंसिक्वेंस के ट्रायल कंप्लीट हो चुके हैं और 24 केसेस में कंसिटिविटी टोटल 5900 से ज़्यादा केसेस रजिस्टर किए गए हैं सिर्फ ट्रायल में। आप सोचिए, पॉलिटिशियन पर करप्शन का आरोप लगता है, वो बीजेपी ज्वाइन कर लेता है, अचानक से वो साफ हो जाता है। ये कौन सी वॉशिंग मशीन है, कौन सा वॉशिंग पाउडर है जिसमें सिर्फ और झूठी झूठ लगा हुआ है। हेमंत विश्व शर्मा कांग्रेस में थे, पहले उन पर आरोप लगा था शारदा चिटफंड का स्कैम, सीबीआई ने उन्हें क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया था 2014-15 में। जब से उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली, सात और एलिगेशंस लगे उन पर करप्शन के। एक और आरोप है एक लैंड का स्कैम हुआ है, एक और आरोप है कि सिल्क और मूंगा इंडस्ट्री का सिंडिकेट चलाते हैं, लेकिन जब से बीजेपी उन्होंने ज्वाइन कर ली है तो कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही इन पर। वैसे पॉलिटिशियन की लिस्ट बहुत लंबी है जो बीजेपी वॉशिंग मशीन के अंदर गए हैं और एकदम बिल्कुल वॉशिंग पाउडर निरमा जैसे दूध सी सफ़ेदी वैसे होके निकले हैं। शुभेंदु अधिकारी, जितेंद्र तिवारी, नारायण राणे, येदियुरप्पा, प्रवीण दारे, हार्दिक पटेल, अजीत पवार, इसका नाम तो बार बार हम जब डिबेट करते हैं तब भी हम सुनते हैं, क्योंकि अपोजिशन तो लगातार इसका लगातार बातें करते रहते हैं। और कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपने भाषणों में कहा है कि अजीत पवार जो है सबसे ज़्यादा करप्ट हैं, सबसे ज़्यादा करप्ट हैं, लेकिन अब वो बिल्कुल भी करप्ट नहीं है, वो बिल्कुल साफ सुथरे हो चुके हैं। देखिए, एक बीजेपी थी अटल बिहारी वाजपेयी वाली बीजेपी और एक बीजेपी आज है, जमीन आसमान का अंतर है। जब सवाल किया जाता है तो ये चुप्पी साध लेते हैं, सवाल किया जाता है तो आपको ये बोलने नहीं देते। ये चीज़ें हैं यहाँ पर। अब ज़रा सवाल ये है कि लोग इस पूरे मामले पर किस तरह से सोच रहे हैं और किस तरह के पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं। देखिए, आम आदमी पार्टी लगातार ये आरोप लगाती रही है कि बीजेपी के पास एक वॉशिंग पाउडर है जिससे वो ऐसे दागदार नेताओं को धो देती है। आम आदमी पार्टी के एमपी राघव चड्ढा ने बताया कि अगर मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, अभिषेक बनर्जी, संजय राउत, फारूक अब्दुल्ला, तेजस्वी यादव ये बीजेपी ज्वाइन कर लेना तो ईडी और सीबीआई जितने भी केसेस इनके खिलाफ चला रही है वो सारे बंद हो जाएंगे।
इमीडिएट और मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन को तो जो जेल में डाल रखा है वो तुरंत जेल से बाहर भी आ जाएंगे। अब किसी को सज़ा काटने के लिए जेल में डाला जाए वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर कंजर्वेटिव पॉलिटिशियन को भेजा जा रहा है। सबसे ख़राब बात यह है कि जिन स्टेट्स में अपोजिशन की सरकारें एग्जिट करती हैं वहाँ पर उन्हें काम भी नहीं करने दिया जाता। और ये बात किसी से छिपी नहीं है क्योंकि लगातार इस तरह के आरोप लगा लगते रहे हैं, चाहे वो दिल्ली हो, वेस्ट बंगाल हो। वेस्ट बंगाल में भी लगातार सरकार ये कहती रही है, तमिलनाडु की सरकार ने ऐसा कहा कि दिल्ली की सरकार ने ऐसा कहा, केरला की सरकार ने ऐसा कहा। पिछले साल केरला की सरकार ने तो ये तक आरोप लगाया था कि जो हम बिल पास करते हैं हमारे गवर्नर उस पर दो दो साल तक बैठे रहते हैं, उन बिल्स को अप्रूव ही नहीं होने देते। इस बात को लेकर केरला स्टेट ने सुप्रीम कोर्ट में कंप्लेंट भी करी थी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि गवर्नेंस इस तरीके से बिल्स पर बैठ नहीं सकती। ये हो रहा है। दिल्ली का क्या इशू है ये आप जानते ही हैं। बार बार केजरीवाल कहते रहते हैं कि एलजी हमें काम नहीं करने देते, हमारे काम के बीच में आ जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट तक फैसला आता है, मामला जो है लगातार बढ़ता रहता है, लेकिन कुछ नहीं होता। तो आपको अब ये खुद सोचना है कि ये क्या कुछ चल रहा है। अगर आप मोदी फ़ैन हो तो एक सेकंड के लिए उस ख्याल को अपने दिमाग से निकाल दो और सच्चे दिल से अपने आप से पूछ कर देखो, अगर प्रधानमंत्री मोदी को सही में देश की चिंता होती, देशवासियों की चिंता होती, तो क्या वो ऐसी हरकतें करते? अब आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि पक्का किसी अपोजिशन पार्टी ने फंड किया होगा इस वीडियो को बनाने के लिए, लेकिन सच बता रहा हूँ किसी पॉलिटिकल पार्टी ने मुझे फंड नहीं किया। मैं जो आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ वो असलियत है देश की। इस तरह की बातें DRUV RATHEE ने इस वीडियो में कही है, लेकिन फिर भी उन पर इस तरह के आरोप लग रहे हैं कि किसी पार्टी ने उन्हें फंड किया है या कहीं और से फंड आया है इस तरह के वीडियो बनाने के लिए। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है, देखिए जो भी बातें, जो भी पॉइंट्स इसमें रखे गए हैं, अपोजिशन चाहे वो गवर्नमेंट की हम बात कर लें, बोलना ज़रूरी है, बातों को दिखाना ज़रूरी है। देखिए वो सरकार को क्या करना है क्या नहीं करना है सरकार के हाथ में है, लेकिन जो सही है उसे भी दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, किसी भी तरीके से उस पर बोलना ज़रूरी है, क्योंकि लोकतंत्र है तो लोकतंत्र में आपको बोलने की पूरी आज़ादी है, स्टेप लेने की पूरी आज़ादी है। ये जनता को तय करने दीजिए, जनता तय करेगी कि उन्हें क्या चुनना है क्या नहीं चुनना है। बहुत सारी स्कीम्स ऐसी हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिस पर बहुत तरीके के आरोप लगते रहे हैं। अगर एक एक पॉइंट्स पर नज़र डालने की मैं कोशिश करूंगी तो शायद बहुत ही बड़ा वीडियो हो जाएगा, बहुत बड़ा। तो आगे फिर इसको कंटिन्यू करेंगे हम और आगे के वीडियो में इसको पूरी तरह से एनालाइज करेंगे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये है कि आपको ये सोचना ज़रूरी है कि डेमोक्रेसी क्या वाकई है देश में या फिर डिक्टेटरशिप है, ये आपको तय करना है। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप डिक्टेटरशिप के साथ हैं या डेमोक्रेसी के साथ हैं, क्योंकि फ़िलहाल जो देश में हालात हैं वो लग नहीं रहे हैं कि डेमोक्रेसी है। और इस वीडियो का अगला पार्ट भी ज़रूर आएगा, तो अगले पार्ट के लिए भी आप इंतज़ार करिएगा। फ़िलहाल के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News World India.